Hello everyone, this is engineer A K Sharma और आज हम स्टार्ट करेंगे JKSSB का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है popular name of personalities. Personalities होंगी religious, political, scientific discoveries, geographical, sports और history से। ये टॉपिक हम डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करेंगे सो that आपको नोट्स बनाने में भी इजी रहे और ये टॉपिक भी अच्छे से अंडरस्टैंड हो सके। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम हिस्टोरियंस की बात करेंगे। जो सबसे पहला हिस्टोरियन जिनका नाम हमारी history of J&K में काफ़ी इम्पोर्टेंट है, उनका नाम है कल्हणा पंडित। इन्होंने राजतरंगिणी लिखी है। राजतरंगिणी का मतलब होता है रिवर ऑफ किंग्स। तो ये बहुत ही बार पूछा गया है JKSSB के एग्जाम्स में कि who wrote Rajatarangini, तो आपका आंसर रहेगा कल्हणा पंडित, जिनको कल्हान और कल्हानास भी कहा जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट हिस्टोरियन है अभिनव गुप्ता। तो ये आपने याद रखना है कि कई बार क्वेश्चन आ जाता है which of the following is an historian, तो आप इसका आंसर दे सकते हैं बिल्कुल ईजिली अभिनव गुप्ता। एक और हिस्टोरियन है अभिनव वर्धाना। अभिनव वर्धाना भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हिस्टोरियन है, जो कि ऑथर हैं दीवान योलोका के, जिसका मतलब होता है अ लाइट ऑन सजेशंस, दीवानी जिसको कह सकते हैं। और पर्टिकुलरली ये फिलॉसफी की बुक है जिसमें एस्थेटिक सजेशंस के बारे में दिया गया है। डैनियल एच एच इंगिल, इन्होंने ट्रांसलेट किया है दीवाना लोका को इंग्लिश में संस्कृत से। आगे बढ़ते हैं। Jona Raja. Jona Raja was a Kashmiri historian and a Sanskrit poet. इन्होंने द्वितीय राजतरंगिणी लिखी है, जो कि कल्याणा पंडित जी के आगे की उन्होंने जो history है उसको कंटिन्यू किया है। और इन्होंने लिखी है जैनुल अब्दीन तक द्वितीय राजतरंगिणी के बारे में लिखा है। आफ्टर his death उनके जो अनुयायी थे जिनका नाम श्रीवरा है, तो इन्होंने इनका वर्क कंटिन्यू किया और उन्होंने तृतीय राजतरंगिणी लिखी है। द्वितीय राजतरंगिणी में उन्होंने वाइडली एक्सप्लेन किया था जोना राजा जी ने कि कैसे हिंदू रूलिंग डायनेस्टी का डाउनफॉल होता है और मुस्लिम रूलिंग डायनेस्टी का राइज हुआ था। नेक्स्ट हिस्टोरियन है प्रज्ञा भट्ट। प्रज्ञा भट्ट जी ने लिखी थी राजा वालीपतिका, जिसमें कश्मीरी history के बारे में इन्होंने काफ़ी अच्छे से बताया है, जिसमें उन्होंने मुग़ल एम्परर अकबर के टाइम पीरियड के आगे बताया गया है कि कैसे इनकॉर्पोरेशन हुआ 1588 से। एक और इम्पोर्टेंट हिस्टोरियन है जिनका नाम है श्रीवरा। श्रीवरा जी भी काफ़ी इम्पोर्टेंट हिस्टोरियन है, जो कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इन्होंने तृतीय राजतरंगिणी के बारे में बताया था, लिखा था, और जो वर्क है कल्याणा पंडित जी का और जोना राजा जी के वर्क को इन्होंने आगे कंटिन्यू किया था टिल 1486 तक। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और कौन हिस्टोरियंस हैं हमारे। वासुगुप्त। वासुगुप्त जी ऑथर हैं शिवा स्तूतास के। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टेक्स्ट है और इसमें इन्होंने शिविज्म के बारे में बताया है, जिसको तरीका भी कहा जाता है या तरीका योगा भी कहा जाता है। तो यही मेन हिस्टोरियन है। इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कि कोई हिस्टोरियन रह गया तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, कुछ हमजा मखदूम कश्मीरी, पॉपुलरली कहा जाता है इनको मखदूम साहिब भी कहा जाता है। ये सूफ़ी मिस्टिक स्कॉलर जो कि कश्मीर में रहे और अपनी टीचिंग से काफ़ी प्रभावित किया उस टाइम पीरियड के दौरान अपने। इनको कभी-कभी मकबूल उल आलम भी कहा जाता है, जिसका मतलब होता है लव्ड बाय ऑल, और सुल्तान उल आफरीन भी कहा जाता है, जिसका मतलब होता है king of those who knows God. इनकी जो श्राइन है वो लोकेटेड है southern pole of Hari Parbat hills, जिसको पॉपुलरली कहा जाता है मखदूम साहिब और हज़रत सुल्तान उल आफरीन। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पिलग्रिमेज सेंटर है कश्मीर में, जो आप पिक्चर देख सकते हैं श्राइन ऑफ मखदूम साहिब जो कि श्रीनगर में है, आप देख सकते हैं हरि पर्वत के साउदर्न स्लोप पर ये बनी है। आगे देखते हैं शेख बाबा शादी शहीद, जिनका पहले नाम था महाराजा धर्मचंद राजपूत, इस्लाम में कन्वर्ट होने से पहले, और इस्लाम में कन्वर्ट होने के बाद इनका नाम हुआ राजा शादाब खान, जो कि सूफी संत थे। ये पहले चिब राजपूत थे जो इस्लाम में कन्वर्ट हुए during the reign of Babur.
और अकबर के टाइम पीरियड में इनकी सर्विसेज से, जो कंधार में इनकी अच्छी सर्विसेज से इनको अकबर ने खुश होकर गवर्नर ऑफ कश्मीर बना दिया with the title of Shadab Khan. तो ये आप देख सकते हैं बाबा शादी शहीद जी की जो प्लेस है। आगे बढ़ते हैं, हम आगे देखते हैं कौन से इंपॉर्टेंट बढ़ते हैं। भगवान गोपीनाथ, इनका पहले नाम था गोपीनाथ भान, आल्सो कॉल्ड भगवान गोपीनाथ जी। ये एक मिस्टिक सेंट थे of early twenty century Kashmir in India. इनको जीवन मुक्त भी कहा जाता था, मतलब होता है लिबरेटेड सोल। इनके कंटेम्प्रेरी जो सेंट थे, जो साधु संत थे, वो इनको अघोरेश्वर भी कहते थे और इनके जो डिवोट्स थे वो इनको भगवान कहते थे। इंडियन पोस्टल सर्विस ने इनके नाम पर ये एक स्टैम्प टाइटल जिसमें लिखा हुआ है भगवान गोपीनाथ जी रिलीज़ की थी इनके हंड्रेड बर्थ एनिवर्सरी पे, जो कि था थर्ड ऑफ जुलाई 1998 को। दूरदर्शन ने इन पर एक डॉक्यूमेंट्री भी लिखी थी ऑन भगवान Gopinath in the year 1996। Bhagwan Gopinath heritage hall जो कि इनॉग्रेट किया गया जम्मू में ऑन ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2010 में। श्री एस एस फोतेदार को कहा जा सकता है प्रिंसिपल बायोग्राफर ऑफ भगवान गोपीनाथ जी। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आगे देखते हैं। लाल डीड, जो कि कश्मीरी हिंदू फैमिली में बॉर्न हुए at the time period of Sultan Alauddin. इनको लालेश्वरी भी कहा जाता था। She was the creator of style of mystic poetry called Vastun या वक्ष, जिसका मतलब होता है स्पीच। इनको लख वक्ष भी कहा जाता है। इनको और भी नामों से बुलाया जाता है, जैसे लाल डीड, मदर लाला, लाला अरीफा, लाल दीदी, लालेश्वरी, लाला योगेश्वरी और लालीश्री। पॉल ई मर्फी ने जो उनकी बुक है त्रेडिक मैग्नेटिज्म में इनको चीफ एक्सपोनेंट ऑफ डिवोशन और इमोशनल ओरिएंटेड ट्रेडिज्म से बुलाया है। तो ये आप देख सकते हैं लालेश्वरी जी के बारे में लिखा है। नेक्स्ट, मियाँ मोहम्मद बख्श, ये एक सूफ़ी संत जिनको रूमी ऑफ हिंद भी कहा जाता है। इनकी जो बुक ऑफ पोइट्री जिसको कहा जाता है सैफुल मुल्क, ये एक रोमांस ट्रेजेडी है मिर्ज़ा साहिबान की। इनका जो फेमस काम है जिसको सैफरुल इश्क, जर्नी ऑफ लव, जिसको बेटर अगर कहा जाए तो सैफुल मुल्क भी कहा जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं श्राइन ऑफ मियाँ मोहम्मद बख्श जी की ये श्राइन है। आगे बढ़ते हैं। नंद ऋषि, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिनको शेख नूरुद्दीन नरूनी भी कहा जाता है और इनको ऑनररी टाइटल दिया गया है आलमगीर कश्मीर। ये कश्मीरी सूफ़ी संत रहे और इस्लामिक प्रीचर भी रहे हैं। नंद ऋषि जो थे वो वन ऑफ द फाउंडर्स रहे हैं ऋषि ऑर्डर के। ऋषि ऑर्डर क्या था? एक सूफ़ी ट्रेडिशन ऑफ द रीजन था। नूरुद्दीन की जो टीचिंग्स है जिनको कॉमनली सुख कहा जाता था, इन fifteen in 2015 university of Kashmir ने उर्दू में बुक जिसका टाइटल था कलाम शेखुल आलम, जिसमें 300 सुरुक्स ऑफ नंद ऋषि जो कि उर्दू में ट्रांसलेट किए गए थे बाय गुलाम मोहम्मद साद द्वारा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नरूद नूरुद्दीन जी ने कुरान का जो है वो कश्मीरी लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था। सुल्तान ज़ैनुल अब्दीन ने कमीशन किया था एक tomb for his body at Charari Sharif में, जो कि काफ़ी अच्छी जगह है। अगर आप श्रीनगर में होंगे तो ज़रूर यहाँ पर जाइए। नेक्स्ट है अफ़गान गवर्नर अत्ता मोहम्मद खान ने कॉइन्स जिन पर नूरुद्दीन का नाम लिखा गया था ये चुनवाए थे, मिंट किए थे। 2017 में जम्मू और Kashmir academy of art culture and language ने इनकी लाइफ पर एक बुक थी जिसका नाम था हयात ए शेखुल आलम, लाइफ ऑफ नंद ऋषि।
ये लाई थी। 2005 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो श्रीनगर का एयरपोर्ट है, शेखुल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि इन्हीं के नाम पर है, तो ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिए, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। नेक्स्ट बढ़ते हैं, स्वामी लक्ष्मण जू रैना। स्वामी लक्ष्मण जू रैना जिनका जन्म श्रीनगर में हुआ, ये भी एक रिलीजियस पर्सनैलिटी रहे। इनको लाल साहेब भी कहा जाता है, जिसका मतलब फ्रेंड ऑफ गॉड है। इनके लिए ये इम्पोर्टेंट है कि नारायण दास, जिनका नव नारायण रैना, ये पहले इंसान थे जिन्होंने हाउस बोट्स कश्मीर वैली में इंट्रोड्यूस की थी। तो आई होप आपको ये पहला पार्ट काफ़ी अच्छे से समझ आया होगा। अगर कोई रिलीजियस या हिस्टोरिकल पर्सनैलिटी छूट गई है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं उनका नाम कि हमारे से कोई रिलीजियस पर्सनैलिटी अगर छूट गई है। और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो thank you very much. Subscribe कर दीजिए हमारा चैनल, लाइक कीजिए इस वीडियो को और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए सो that उन तक भी ये वीडियो पहुंचे और वो भी हमारे जम्मू कश्मीर की इम्पोर्टेंट पर्सनैलिटीज़ के बारे में जान सकें। और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Thank you very much. आपका दिन शुभ रहे।